हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल The Exam HELPER में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RRB clerk प्री का जो 14 अगस्त का शिफ्ट फर्स्ट का जो Exam है वो जो है आपका ओवर हो चुका है। तो उसका जो exam analysis है हम करने वाले हैं, क्या-क्या पेपर में पूछा गया है और क्या-क्या लेवल जो है इसमें रहा गया है, ठीक है। तो सेफ अटैम्प्ट क्या हो सकते हैं, पेपर बिल्कुल हलवा पेपर था, ठीक है ना, RRB clerk प्री का। और अगर आपका पेपर शाम थर्ड शिफ्ट या फोर्थ शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट वालों को तो अभी ये नहीं मिल पाएगा, थर्ड शिफ्ट या फोर्थ शिफ्ट में तो आप इसको देख के जा सकते हैं, आप मोटिवेट हो सकते हैं, क्योंकि पेपर बहुत ही सिंपल आ रहा है। बिल्कुल जो सिंप्लीफिकेशन है बिल्कुल आप उंगलियों पर कर दोगे, आपको पेन चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो पूरी जान वीडियो पूरी जानकारी इस वीडियो में हम देने वाले हैं। तो सबसे पहले यार अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए। हम जो भी बैंक से जुड़ी हैं Exam है उनकी सारी डिटेल आपको इस हम इस चैनल पर देते रहेंगे और साथ ही कोई भी अन्य गवर्नमेंट Exam है उसकी भी हम जानकारी देते रहेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि रीजनिंग में क्या पूछा गया है, सेफ अटैम्प्ट क्या हो सकते हैं। तो चलिए रीजनिंग पे चलते हैं, ठीक है। तो चलिए हम सबसे पहले जो है रीजनिंग का Analysis कर सक कर लेते हैं। और आपको दिख रहा होगा चौदह अगस्त फ़र्स्ट शिफ्ट। सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा जिस हमने जिनसे रिव्यू लिया है उनका नाम है हेमंत शुक्ला जी। तो thanks to Hemant Shukla ji, इन्होंने बहुत ही अच्छा रिव्यू दिया है, पूरे इन्होंने क्वेश्चन बता दिए और उनके अटैम्प्ट भी काफ़ी अच्छे रहे हैं। तो देखिए आपको दिख रहा होगा पाँच नंबर का आपका स्लॉक्स पूछा गया था जो कि मॉडरेट लेवल था, जिसमें कि तीन आपके जो क्वेश्चन थे वो तीन स्टेटमेंट प्लस दो कंक्लूजन थे और एक क्वेश्चन चार स्टेटमेंट का भी आ गया था और एक दो स्टेटमेंट दो कंक्लूजन का था। तो स्लॉक्स कहीं ना कहीं जो है अच्छा पूछा गया था, बट सिंपल था फिर भी, मतलब उसमें घुमाया नहीं गया था, सीधे सीधे डायरेक्ट पूछा गया था, पर स्टेटमेंट ज़्यादा दे दें थी उसमें, ठीक है। इसके बाद पाँच का आपका अल्फ़ा न्यूमेरिक सीरीज़ देख रखा था, बिल्कुल सिंपल था, जिसमें कि लेटर नंबर और सिंबल दे रखे थे, ठीक है ना, तीनों मिक्स करके दे रखा था। इसके बाद जो है आपका एक पाँच नंबर का चाइनीज़ कोडिंग पूछा गया था, जिसमें कि मात्र आठ से नौ वर्ड ही आपको फाइंड कराए गए थे, बहुत ही सिंपल था। इसके बाद तीन नंबर का डायरेक्शन पूछा गया था, ये भी ईजी था, शायद दो तीन दो या तीन लाइन का था, तो मतलब बहुत ज़्यादा सिंपल था। दो से तीन क्वेश्चन आपके मिसलेनियस के थे, ठीक है, वर्ड पेयरिंग वाले थे एक और एक ऑर्डर रैंकिंग से भी था शायद। इसके बाद अट्ठारह से बीस नंबर का जो है आपका पजल पूछा गया था, जिसमें कि एट बॉक्स था, सेवन फ्लोर था और आठ सर आठ जो है स्क्वायर में बैठे थे आठ लोग, जिसमें चार इन और चार आउट देख रहे थे और एक ऑर्डर रैंकिंग था, ठीक है। तो ये आपका जो है रीजनिंग का Analysis था। तो चलिए हम अगर इसमें सेफ अटैम्प्ट की बात करें, क्योंकि ओवरऑल जो पेपर था वो आपका ईजी ही रहेगा, ठीक है। अगर हम सेफ अटैम्प्ट की बात करें तो अगर आप थर्टी फाइव प्लस अटैम्प्ट करके आए हैं तो बिल्कुल आप सेफ जोन में हैं, ठीक है ना। अगर आप थर्टी फाइव प्लस करके आए, क्योंकि रीजनिंग का जो पेपर है बहुत ही ज़्यादा सिंपल रहा है और हेमंत शुक्ला जी भी इसमें थर्टी एट करके आए हैं, ठीक है ना, अगर मैं बता दूँ, ठीक है। तो इसके बाद चलिए हम मैथ्स का जो है रिव्यू कर लेते हैं, मैथ्स में आखिर क्या क्या पूछा गया है।
ठीक है। तो मैथ्स का हम देख लेते हैं, मैथ्स में क्या क्या पूछा गया है। तो देखिए चौदह अगस्त फ़र्स्ट शिफ्ट, तो आपको देखिए तेरह से पंद्रह नंबर का सिंप्लीफिकेशन था और सिंप्लीफिकेशन ऐसा था कि आपको मतलब पेन चलाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी थी, बिल्कुल उंगलियों पर हो रहा था, ठीक है। इसके बाद पाँच का क्वाड्रेटिक पूछा गया था जिसमें कि ईजी था बिल्कुल, बहुत ही छोटे छोटे फैक्टर आपको करना थे, ठीक है ना। और दस नंबर का जो है डीआई पूछा गया था जिसमें एक बार ग्राफ था और एक लाइन ग्राफ था, बिल्कुल सिंपल ये भी दे रखा था मतलब। और दस से बारह का अर्थमेटिक था जो कि ईजी था, अगर दो तीन क्वेश्चन को छोड़ दिया जाए तो बिल्कुल ईजी था। यानी कि अगर आप मैथ का ओवरऑल देखें तो मैथ में अगर आप थर्टी टू प्लस अटैम्प्ट कर कर आ रहे हैं तो बिल्कुल आप सेफ अटैम्प्ट्स में माने जाएंगे, ठीक है ना। और अगर आपके इससे कम है और अगर आप कैटेगरी में आते हो तो आप सेफ मान सकते हो, ठीक है ना, ठीक है। तो अगर हम ओवरऑल अगर कट ऑफ की Analysis की बात करें तो हम देख लेते हैं कि ओवरऑल जो कट ऑफ है वो क्या रहने वाला है, क्योंकि इससे पहले भी जो आपको मालूम होगा आठ अगस्त को एग्ज़ाम हुआ था जिसमें कि शायद पाँच शिफ्ट उसमें थी जो कि आपको आठ अगस्त को एग्ज़ाम हुआ था। और आज भी ओवरऑल जो है पाँच शिफ्ट आपकी होने वाली हैं, तो टोटल जो है कहीं ना कहीं दस शिफ्ट आपकी टोटल होने वाली हैं, जिसमें वो पेपर है कहीं ना कहीं जो है ऊपर नीचे देखने को मिला था। क्योंकि इस बार देखिए सिलॉक्स इसमें जो है चार चार स्टेटमेंट का पूछा गया है सिलोलिज्म, और इससे पहले दो और दो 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 कंक्लूजन दो स्टेटमेंट पूछा गया था, इस बार चार स्टेटमेंट तक का पूछ लिया गया। तो कहीं ना कहीं मतलब Analysis इसमें जो है आपका जो तो कहीं ना कहीं आपका इसमें जो है नॉर्मलाइजेशन जो है ये वर्क करने वाला है, तो बिल्कुल आपको नंबर आपके ऊपर नीचे हो सकते हैं बिल्कुल, ठीक है। तो अगर हम सेफ अटैम्प्ट की अगर बात करें तो सेफ अटैम्प्ट आपका माना जाएगा सिक्सटी सिक्स से सेवेंटी तक, और इसके ऊपर है मतलब सिक्सटी सिक्स से ऊपर ही होना चाहिए तभी आप सेफ अटैम्प्ट हैं। और अगर आप कैटेगरी से हैं तो अगर आपके सिक्सटी टू प्लस हैं तो आप बिल्कुल सेफ कैटेगरी में हैं, ठीक है। और यही आपका मतलब इससे एक दो नंबर ऊपर प्लस माइनस कर सकते हैं, यही आपका जो है कट ऑफ रहने वाला है। पिछले अगर साल को देखा जाए और पिछले जो एग्ज़ाम हुए हैं उनको देखा जाए Analysis को, मैंने बहुत ही बच्चों से पूछा है, उनने बताया है कि यही जो है इतने ही अटैम्प्ट करके आया, कोई मतलब सिक्सटी एट है, कोई सिक्सटी नाइन है, कोई सिक्सटी फोर है, कोई मतलब सेवेंटी टू वाले भी हैं, ठीक है। तो इस तरीके से तो अब हम एक ओवरऑल देखें एवरेज कट ऑफ तो सिक्सटी सिक्स टू सेवेंटी रहने वाला है, अगर तीन से चार स्टेट को छोड़ दिया जाए, क्योंकि वहाँ पर कट ऑफ हाई ही रहती है, ठीक है। तो यही Analysis था और आगे आने वाली शिफ्ट का भी हम Analysis आपको देने वाले हैं, तो बने रहिए इस चैनल पर। उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।